हम जुले हाट फॉन्डेशन की तरफ से फ्री एंजियोग्राफिक कैम हमने स्टार्ट किया है उसका रेजिटेशन प्रोसेस हमने डेडिकेटेड नमबर दिये हुए है उस पे हमारे पेशन्ट कॉल करते हैं उससे हम उनको सेकेंड डे हम अपने हां बुला लेते हैं अनका सेकेंड डे अपने काडियोलोजिस से स्क्रीणिंग कराते हैं और उनका कितनी अरजनिसिय उसके बेस पे उनको अंजिग्राफिके डेट देते हैं अंजिग्राफिक में हमको अगर्ट के बूर्ण यस में से मिलॉफर में ब्लॉपकित दर और कितना है positivity समझ में आता है और उसके हिसाब से आगे का जो उप्चार है वो हम उसके बाद में डिसाइड करते हैं जैसे कि अगर बीमारी एक जगे पे है और ज्यादा नहीं है जिसको हम गोलते हैं लेस दिन सेवेंटी परसेंट स्टेनॉस या ब्लॉक इच तो हम मेडिकली मैनेज करते ह दिसके прин फांगि की रखते हैं अगर वह ब्लॉक सतरु ठख्य की ऊपर है और एक जगे पे है तो उसको हम एट्च और इक्स्टन डाल दे पर जो पक्र लोट Treasury उसको खोल देते हैं और लास्ट में अगर पूरी की पूरी नसे फीख कर एंगे नहीं डाल सकते तो इसके लिए नया नस जो है ब्लोकेज के आगे लगाना पड़ता है उसको हम बाइपास बोलते हैं तो जो भी treatment modality है यह हमको angiography के बाद में समझ में आते हैं उस हिसाब से हम आगे का treatment कर से हमेरा खुद कर से हमेरा खुद का तजबर है कर एक यह का स्टाफ में आपाया बहुत को प्रड़िति ए सिंसिर है और कि इंशेटिव है कि लोगों को हल्प किया जाए उनकी कोंई ओनेटरी बेनिफिट नहीं है उनका कोई जाति मफादा है विचार काई लोग करना चाहता है अभी तक का हमने असी एंजोग्राफी कम्प्लीट कर ली है जिसमें से 30 एंजोग्राफी की नॉर्मल रिपोर्ट आई जिसमें माइनर प्लाक आया है इसके लिए हमने उनको मेडिकल मेनेजमेंट पे डलवा दिया है बाकि जो 50 लोगों का एंजोप्लास्टी औ पूरा गाइडेंस अपने हमदुल्य हाट फाड़नेशन की तरफ से करते हैं उसमें हमारे साथ काफी ट्रस टायप से उनके पास हम भेजते हैं ताकि उनकी मदद हो सके उनका ऑपरेशन इलाज अच्छे तरीके से हो सके हमारे ट्रस से कुछ पार्शल हेल्प करते हम दूसर दिया जाता है